नमस्कार मैं हूं समीब राजगुरू और क्रिकेट की बात में नए अंदास से T20 मैच है अलग-अलग एक्सपरिमेंट्स होते हैं तो हम भी अलग-अलग एक्सपरिमेंट्स करते हैं आज नए अंदास नए स्टूडियो से चेतन जी हमारे साथ है चेतन जी तयार है आप दूसरे वंडे के लिए विल्कुल और इस नए एक्सपरिमेंट के साथ आपको मज़ा रहा है और दूसरा T20 मैच इंदौर के होलकर स्टेडियम में साड़े 6 बजे टॉस होने के बाद साथ बजे शूरू होगा फिलाल टीम इंडिया के इस मैच के लिए क्या रनमीती है क्या कोई बदलाव हो सकता है या फिर उसी टीम को लेकर उतरेंगे क्या स्कोर यहां पर होना चाह होलकर में भी बजेगा धंका और केल राहूल का भी प्रयास था के वो भी अच्छा से योग देंकर इस बीच जोई चर्मा आउट हो गए वो शेयर सही अरा है उन्होंने वो लाजवाब टक्तुर आज फिर लुटेगी लंका पंच लगाया शॉट अच्छा है यह केल कटक में पटकने के बाद भारत की नजर सीरीज जीतने पर इरादे हिमालाई से उचे और चोश साथवा आसमान पर पहली बार इंदोर के होलकर स्टेडियम में टी-20 का अंतर राश्ट्रे मुकाबला हो रहा है लेकिन ये मैदान टीम इंडिया के लिए जीती गारंटी है अब तक भारत ने इंदोर में कुल 6 अंतर राश्ट्रे मुकाबले केले हैं और सभी के सभी 6 मैचों में टीम इंडिया को जीत मिली है इंदोर के होलकर स्टेडियम की पिच को बल्ले बाजों के लिए स्वर्ग माना जाता है जहां गेंद बल्ले पर आसानी से आती है और पिर छोटी बाउंडरी के साथ साथ तेज आउटफिल्ड बल्ले से निकले रन में रंग भर देती है यानि रोहित राहुल श्ट्रेयस दोनी मनीच पांडे भोलकर में हला बोले तो अजरच नहीं होगा बोलकर से पहले कटक में टीम इंडिया के पांडव ने 180 रंट होके वैसे हार्दिक पांडिया की रफ्तार और चहल की धारदार के इंद बाजी को श्रलंका नहीं भूली होगी पहले टी-20 में इन दोनों ने मिलकर साथ विकट चटका है वैसे टीम इंडिया के लिए ये सिरीज एक नया रेकॉर्ड बनाने के लिए भी जाना जाएगा अगर भारत अगले दो टी-20 मुकाबला जीत लेती है तो वो साल 2017 में 37 मैच जीत जाएगी क्रिकेट इत्यहस में ऐसा पहली बार होगा जब एक कैलेंडर येर में टीम इंडिया 37 मैच जीते ग। वैसे एक कैलेंडर येर में आस्ट्रेलिया ने अब तक सबसे जादा 38 मैच जीते हैं इन दौर में टीम इंडिया का एलादा श्रिलंका को ठराने और दक्षीन अफरीका को आखे दिखाने का है इन दौर में मिली जीत ना सिर्फ रीज जीताएगी बल्कि दक्षीन अफरीका मुकाबले के लिए टीम के तैयारी भी पुखता करें तो चलिए फिलाल आपको बता दे कि टॉस हो चुका और श्रिलंका ने टॉस जीत लिया इससे पहले की पता चले श्रिलंका ने क्या सोचा है आज क्या करेंगे पहले आज भी गिंद बाजी करेंगे पहले डिव फैक्टर है यहां पर इस समय वह दूबिदा में उनको समझने ह यह यह टास हारना चाहते है, अगर मैं उनकी जग हो था मैं टॉस हारना चाहता है, लेकिन इस medidas तो रहे होगे, पहले कम प्ले बाजी, होåघ तो, पहले कमी करने है तो पहले कम वाजी करना पसंद करेंगे तो देखना है कि अब क्या रॉनिती उनकी होगी टोनी है, इस हिंखि इदम जो ताजा जो खबर होलकर स्टेडियम से आ रही है वो ही है शिरलंका ने टॉस जीता और पहले गिंद बाजी का फैसला किया है रोहिट शर्मा एक बार फिर पहले बल्ले बाजी करते में नजर आएंगे और जैसा रोहिट शर्मा ने इस सीरीज में हवा निकाली जहां तक शर्लंका के टीम की बात है थरमशाला में हार के बाद अब उमीद यहीं कि एक बार फिर इनका बल्ला धमाका बोलेगा टीम इंडिया के लिए मुश्किल टेस्ट नहीं है लेकिन कहिना कहीं टी ट्विंटी मैच है इसमें कमजोर कोई नहीं होता है ये बड़ी अलग सी एक बात होती है टी ट्विंटी में जितनी चोड़ी तीम उतना जादा खत्रा तो टीम इंडिया की रण नीती यहां पर एक पिछले मैच में बात कर रहे थे कि इनको रंज बनाने चाहिए उन्होंने रंज बनाये आप राहूल की बात करें मनीश पांडे की बात करें महिंदर सिंग दोनी तो क्लास ही थे लास टाइम तो यकीनन यही अब रन निती होगी कि अपने 20 ओवर्ज खेले और कम से कम 170-180 के कि बात करें, चाहल की बात करें कंदीब की कि हमारा जो स्टरेंफ है बॉलिंग की वैसी कायम है तो इसलिए चिंता को कोई बात की होनी च्छी है लेकिन इससे पहले कि रोहिच शर्मा से हम सुने की टीम में क्या बदलाव है या वही टीम के लिए विनिंग कॉबिनेशन के साथ कोई चेड़ चार बिल्कुल नहीं होनी चाहिए बिल्कुल नहीं सीरीज जीतने के कगार पर है आप इसी टीम से खेलें जीतते हैं तो अगले म नहीं विनिंग कॉबिनेशन के साथ कोई चेड़ चार नहीं और यह रही आपके सामने टीम यह जो वेंद्र चहल और खुल्दी प्याधव वाकिय में सपनों में भी आ रहे होंगे नीद दही आ रही होगी कि इन दोनों को कैसा कहले जाए क्योंकि एक बहुत बड़ा खत्र बात यह है कि आपको चहिए कि यह दोनों रंस पनाए बिकोज आप एक दिवसे मैचिस की आगे बात कर रहे हैं अगली सीरीज की बात कर रहे है तो बहुत ज़रूरी है कि केल राउल का फॉर्म में आना और सुरेश यह जिस तरह कि अगर हम बात करें कितने बड़िया इस थीम के क्या विकेट कीपर बलिबास आप खरत है इस टीम के त्री मूर्तिये देखिए इस पर्दे के पीछे क्या है पर्दा हटाएंगे तो देखेंगे इसके पीछे थो मैं अगैसे पोड़ जाना गौै अ दूनिया के सामने भारत और श्रिलंका के बीच मुकाबला चल रहा है लेकिन लंका की जंग तो सर्फ एक खिलानी से है जिसके बल्ले की धार के इंद बाजों की हर रन्मीती काड़ देती है जो कप्तान नहीं होते वे भी लंका के खिलाफ चक्रव्यू रचता है जिसके हातों की रफ़तार बल्ले बासों को क्रीस पर टिकने नहीं देती है धुनी के त्रीमूर्ती अफ़तार का श्रिलंका के पास कोई तोड नहीं है इस साल श्रिलंका के खिलाब धोनी ने दो T20 खेले हैं दोनो T20 में वो नाबाद रहे और 173.9 एक की स्ट्राइक रेट से 40 रन बना है क्या T20 और क्या वंडे धोनी के नाम की सुनामी को रोकना लंका के बस में नहीं है इस साल धोनी ने लंका के खिलाफ 9 वंडे मैचस के लिए हैं जिसमें 99 की औसस से 297 रन चोड़े इस दोरान उनके भल्ले से 3 अर्चा तक भी निकले गटक में धोनी के रोधर रूप को देखकर आज भी लंका के पैर काप रहे होंगे क्यूंकि धोनी जितना खतरनाक भल्ले के साथ है उससे स्यादा खातक स्टम्प के पीछे शर्लंका के खिलाफ 2 टी 20 में विकेट कीपर धोनी ने 5 खिलाडियों को आउट किया है जिसमें 2 कैच पकड़े और 3 स्टम्पिंग की वहीं 9 वन डे में 14 लंकाई बल्लेबाजों को वापस भेजा है जिसमें 9 कैच और 5 स्टम्पिंग है आखड़े खुद बहुबली की वीर गासा सुना रहे है इन आखड़ों पर चार चांद लगने वाले हैं क्यूंकि धोनी को मिल गया है चार का साथ T20 में नमबर चार पर बल्ले बाजिक करते वे धोनी ने क्यारा पारी में 244 रंड बनाए 61 क्या उसत और 151.5 पांच पांच की स्ट्राइक रेट से मौनी सर्फ जीत के लिए जरूरी नहीं है बल्कि चहल और कुल्दीप के लिए वो द्रोन अचारिय से कम भी नहीं है वाकई में नरेंद्र बाहुबली है टीम पे और चेदर जी धोनी हम बात कर रहा है कुल्दी पियादव और जरूरी चहल की चमतकारी गेंद बाजी के लेकिन चमतकार तो पीछे से धोनी करवा रहा है कि परदे के पीछे चुप चाप बैटके इनसे अपने चेस के चत्रंज के जो यह मोहरे की तरह है जिनको चल रहा है और विलोधियों को दुश्मनों को कुछ समझ बनी है विकेट कीपर होता है इसलिए आप मैं कोई मेरी बात को मानता नहीं था आपको आखीर में कही निक Спना करवा सकता है आप देखें अगर पहले मैच से बात कर रहे थे वह बात करते है अपने गेंदबाजिण से हर समय चाहल को आवाज पीछे से लगाते रहते है도 अब को बताएगे कि किस जगह पे गेंदबाज ही करनी है बेट्समन कितना आगे खड़ा है, क्रीज में कितना पीछे खड़ा है, यह अगर विकेट कीपर नहीं बताएगा, समीब, आपको बहुत मार पड़ीगी अजी गेंदबास, तो विकेट कीपर का रोल, मतला अगर कहते हैं अगर गेंदबास ने चार विकेट्स लिए, तो 50% श ड्यू में तो बड़ा चमतकानी गेंदबाजी की और रनो के लिहाद से एक रेकॉर्ड जीत टीम इंडिया ने दर्च की, क्या आज भी हम इन गेंदबाजों से ड्यू में इस तरिकी की गेंदबाजी की उम्मीद कर सकते हैं, छोड़े से ब्रिक के बाद आप से मिलेंगे जा रहा है इस मैदान को, स्वर्ग है बल्ले बाजो के लिए, लेकिन ड्यू फैक्टर भी है, और भारत को ये डिसद्वांटेज है, लेकि पिछले मैच में हमने देखा, ड्यू का असर नहीं आ है, वो क्या वज़त ही और क्या आज भी अज़ा हो सकता है, यह क्योंकि विक इफेक्टर होते हुए, बॉल को ग्रिप करना था, बहुत ज़रूरी है, आपके फास्ट बालोस विकेट निकाले, तो चलिए फिलाल, टीम इंडिया की बैक्टिंग पर नज़र डालेंगे, और कही ना कही टीम इंडिया टॉस हारी ज़रूर है, लेकिन एक बार फिछले ब बेलेंगे?